आज की हमारी रेसिपी है chicken bhuna masala, जिसके लिए हम प्रिपेयर करेंगे एक स्पेशल मसाला। और ये चिकन को खाने के बाद आपके मुंह में होगा स्वाद का धमाका। तो क्या आप इसके लिए रेडी है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की recipe. Hi friends, welcome back to my channel Sony's Kitchen, जहां पर आप देखेंगे अपने मनपसंद की स्वादिष्ट रेसिपीज। तो देर किस बात की, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। वीडियो देखने के बाद आपको रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। Chicken bhuna masala बनाने के लिए मैंने लिया है एक किलो चिकन। इसे अच्छे से क्लीन कर लिया है। अब हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। तो सबसे पहले डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर और एक बड़ा चम्मच डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। अब हम इन्हें अच्छे से मिला लेंगे और ये चिकन को तब तक साइड में रखेंगे जब तक हम बाकी की तैयारी कर नहीं लेते। अब हमें एक मसाला प्रिपेयर करना है, जिसके लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है। फ्लेम को लो पे रखेंगे और यहाँ पर मेरे पास कुछ खड़े मसाले हैं, जैसे कि दो छोटे चम्मच जीरा, एक छोटी चम्मच सौंफ, आधी छोटी चम्मच काली मिरी, तीन छोटी इलायची, पाँच लौंग, एक छोटा साइज़ का स्टार एनस, दो छोटे टुकड़े दालचीनी के और एक तेज़पत्ता। इसी के साथ आपके पास अगर साबुत धनिया है तो तीन छोटी चम्मच साबुत धनिया इसी समय आपको डाल देना है। मेरे पास अवेलेबल नहीं है, इसीलिए मैं धनिया पाउडर डालूंगी जो कि बाद में डालेंगे। दो छोटे चम्मच डालेंगे कसूरी मेथी। अभी हमें ये खड़े मसालों को कुछ देर के लिए भून लेना है, जब तक इसमें से एक भीनी भीनी सी खुशबू ना आना शुरू हो जाए। ध्यान रखें, ये खड़े मसालों का कलर चेंज नहीं करना है। अगर मसाले तेज़ आंच पे भूनेंगे तो इसकी टेस्ट बिल्कुल चली जाएगी, इसीलिए लो फ्लेम पे ही इसे भूनें जब तक इसमें से खुशबू ना आ जाए। थोड़ी देर भून लेने के बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ धनिया पाउडर। आप अगर साबुत धनिया पहले ही डाल देते हैं तो आपको धनिया पाउडर डालने की ज़रूरत नहीं है। अब ये मसाले भून चुके हैं, इसे हम एक मिक्सर जार में ले लेंगे और इसे पाउडर बना लेंगे। और ये जो रेडी किया गरम मसाला है इसको हम इस रेसिपी में यूज़ करेंगे, इसके अलावा कोई और गरम मसाला नहीं यूज़ करेंगे। अब हम सेम कढ़ाई में दो से तीन बड़े चम्मच तेल लेंगे। फ्लेम को अब हम हाई पर रखेंगे और हमने मैरिनेट करके रखे हुए चिकन को इसमें ले लेंगे और ये चिकन को हमें अच्छे से भून लेना है। चिकन को हम भूनेंगे, साथ में चिकन पकेगा भी। इस तरीके से चिकन को अभी हमें सेवेंटी परसेंट कुक कर लेनी है और इसी के साथ चिकन को अच्छे से भून भी लेना है। तो पहले तो हम फ्लेम को हाई पर रख के इसे ढक देंगे, एक बार अच्छे से मिला लेते हैं एक से दो बार के लिए, फिर इसको ढक देंगे दो से तीन मिनट के लिए। जैसे ही चिकन अपना पानी छोड़ने लगेगा तब हम इसको खुला ढक्कन भूनेंगे बीच बीच में चलाते हुए।
करीब दो मिनट के लिए मैंने इसे भून लिया है। अब हम इसको ढक देंगे। दो से तीन मिनट के लिए हमें चिकन को हाई फ्लेम पे ही ढकना है। फिर देखिए चिकन इस तरह से पानी छोड़ देता है। अब हम हाई फ्लेम पे चिकन को भूनेंगे। ये प्रोसेस को कम से कम सात से आठ मिनट लग जाएगा करते हुए, लेकिन चिकन अच्छे से भून जाएगा। यहाँ पर देखिए चिकन काफ़ी पक चुकी है और भून भी चुका है और अब हम इसको निकाल कर एक प्लेट में ले लेंगे। चिकन को निकाल लेने के बाद सेम कढ़ाई और सेम तेल में प्याज भी भून लेंगे। मैं यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट कर ले रही हूँ। प्याज को हमें ब्राउन नहीं करना है। हाई फ्लेम पे प्याज को थोड़ी देर के लिए भूनेंगे जब तक ये ट्रांसलूस ना हो जाए। साथ में तीन से चार सूखे लाल मिर्च भी डाल देंगे, इसी के साथ भून जाएगी। जब प्याज का कलर कुछ इस तरह का हो जाए तब हम इसमें करी लीव्स डाल देंगे और इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे कुछ पाउडर मसाले। मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच रेड चिली पाउडर। तीखा कम खाते हैं तो कम कर सकते हैं। और अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। दो मीडियम साइज़ के टमाटर को पीस कर मैंने प्यूरी बना कर रखा है, वो भी अभी ऐड करेंगे। जैसे ही हम टमाटर डालते हैं इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसमें स्वाद के अनुसार नमक भी डाल देंगे। एक बार और अच्छे से मिलाएंगे और अब हम इसे ढक करके तीन से चार मिनट के लिए पका लेंगे लो फ्लेम पे। ये आप देख सकते हैं मसाले अच्छे से पक कर इसमें से तेल अलग होने लगी है। एक बार अच्छे से मिला ले और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप दही। दही डालते समय फ्लेम लो पे रखें और दही को हमेशा फेंट कर डालें और अच्छे से मिला ले लो फ्लेम पे। इस तरीके से करने से दही करी में कभी नहीं फटेगी। और अब हम इसमें खड़े मसालों को जो हमने पाउडर बना कर लिया था वो ऐड करेंगे। इसके अलावा इस रेसिपी में कोई और मसाला नहीं जाएगा और ये सिंपल मसाले से आपकी रेसिपी बहुत ही बढ़िया बनने वाली है। अब हम इसमें फ्राई करके रखे हुए चिकन भी डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। आधा कप इसमें पानी डालेंगे, इससे ज़्यादा पानी नहीं डालना है। ये रेसिपी बहुत ही थिक ग्रेवी के साथ बनेगा और क्योंकि ये चिकन ऑलमोस्ट 70-80% तक पक चुकी है, सिर्फ इसको पाँच मिनट और हमें पकानी है ग्रेवी के साथ। तो इसी के साथ तीन हरी मिर्च चीरा लगाकर डालेंगे। लो फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए ढककर पकने देंगे। दो मिनट के बाद ढक्कन खोलकर एक बार इसे चलाएंगे, जिससे ये मसाले तले पे नहीं लगेगी क्योंकि इसकी ग्रेवी काफ़ी थिक है। तो अब हम फिर से इसको ढक देते हैं। लो फ्लेम पे तीन मिनट और पकाएंगे। और अब हम ढक्कन हटाएंगे और ये देखिए बहुत अच्छे से chicken bhuna masala हमारा पककर रेडी है। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी परफेक्ट है। फाइनली हम इसमें कटा हुआ धनिया पत्ता डालेंगे और इसे गर्मा गर्म रोटी या फिर नान के साथ सर्व करें।
तो दोस्तों, कैसी लगी आज की मज़ेदार सी रेसिपी? रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। इस चैनल में अगर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care. Video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।